वेलकम दोस्तों, welcome in our YouTube channel. मैं हूं आपका पर्सनल डॉक्टर डॉक्टर बुरहान मलिक। और दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं लेकर आया हूं आपके लिए एक बहुत आसान घरेलू नुस्खा उन लोगों के लिए जिनके बाल कमज़ोर हैं, गिर गए हैं या उग नहीं रहे हैं या उनको किसी भी तरह का गंजापन है। आपने बहुत सारी वीडियोस के अंदर देखा होगा कि एलोवेरा जेल को लगाया जाता है जिसकी वजह से हेयर रीग्रो होना शुरू हो जाते हैं। लेकिन आज का स्पेशल नुस्खा जो है, जो कि बहुत आसानी से आप इसको बना सकते हैं, वो मैं बनाना सिखाने जा रहा हूँ, जिसके अंदर हमें सिर्फ एक एलोवेरा लीफ की ज़रूरत होगी, उसका भी बहुत थोड़ा सा पोर्शन, और साथ में हम यूज़ करेंगे ये डाबर का Kewra Water। इन दोनों चीज़ों को मिलाकर हम नुस्खा तैयार करने वाले हैं। इसके नुस्खे के इस्तेमाल करने के पंद्रह ही दिनों के अंदर आपके टूटते हुए झड़ते हुए बाल रुक जाएंगे और आपके जो बाल चले गए हैं वो उगना शुरू हो जाएंगे। आपके कमज़ोर बाल ताकतवर हो जाएंगे और आपके जो डल हेयर्स हैं वो बहुत शाइनी हो जाएंगे। आप चाहे फीमेल हैं या मेल हैं, इन सबके लिए ये जो नुस्खा है ये बहुत बेनिफिशियल है। कैसे इस नुस्खे को बनाना है इसका तरीका मैं आपको बता देता हूँ। इससे पहले आपसे दरखास्त करूँगा कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा लें, जिससे आने वाली हर एक नई अपडेट आप तक ईजिली पहुँचती रहे। तो चलिए नुस्खे को शुरू करते हैं। सबसे पहले एक हम नाइफ़ ले लेते हैं शार्प, और उसके एजिस जो है हमारे, ये एजिस हम कट कर लेते हैं। उसके बाद पीछे से जो पल्प है, इस पल्प को हम रिमूव कर देते हैं और ये थोड़ा सा पल्प हमें ले लेना है। आपको अपने बालों के अकॉर्डिंग पल्प इस्तेमाल करना है। अगर आप फीमेल हैं तो अपने बालों में आप देख सकते हैं कि कितना पल्प आपको लगेगा, और अगर आप मेल हैं तो अपने हिसाब से आप ले लीजिएगा। बहुत अच्छा है कि आप बिल्कुल फ्रेश लीफ इस्तेमाल करें, जिससे कि इसके अंदर के जितने फाइटो कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैं वो सारे के सारे आपके hair के अंदर पहुंच सकें। तो हमने इसे बिल्कुल फ्रेश लीफ ली है और इसके बहुत छोटे-छोटे टुकड़े करके हम इसके निकाल लेते हैं, जिससे हमें इसका जो रस है वो लेने में आसानी रहे। आप देख सकते हैं बहुत छोटे-छोटे टुकड़े करके हमने इसके ले लिया है। ये हमारे पास एलोवेरा का जूस आ गया है, इसको हम थोड़ा सा क्रश कर लेते हैं, देख सकते हैं आप। तो दोस्तों आप देख सकते हैं इसको हमने अच्छे से क्रश कर लिया है और इसको अच्छे से हमने जूस बना लिया है। अब इसके अंदर हमें थोड़ा सा Kewra Water मिला लेना है। तो आप देख सकते हैं कि आपको अपने hair के अकॉर्डिंग Kewra Water मिला लेना है। तो इसमें हम दो चम्मच Kewra Water मिला रहे हैं।
और ये हमारा नुस्खा बिल्कुल तैयार हो गया है। आपको कैसे यूज़ करना है, आपको इसमें रात को सोने से पहले इस पूरे जूस को अच्छे से अपने बालों में अप्लाई करना है। अप्लाई करने के बाद आप पूरी रात इसको लगे रहने देंगे और सुबह में जब आप उठेंगे तो उठने के बाद आप किसी भी माइल्ड शैम्पू से इसको वॉश कर लेंगे। आपको पंद्रह दिनों के अंदर इसका बहुत अच्छा रिजल्ट मिलने लगेगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं दोस्तों, अगर आपको लगता है कि आपने हर तरह के ट्रीटमेंट यूज़ कर लिए हैं और आपको फ़ायदा नहीं हो रहा है तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा एक लीच हेयर ऑयल के नाम से मार्केट के अंदर एक ऑयल आता है जो कि बहुत स्पेशल है और वो ऑयल बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है। अगर आप चाहें तो उस ऑयल को परचेज़ कर सकते हैं, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और आई बटन में भी मिल जाएगा। फ्लिपकार्ट, अमेज़न पे भी जाकर आप उसको परचेज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको ये वीडियो आप ज़रूर मुझे बताइएगा। और अगर आपको अपनी किसी भी हेयर से रिलेटेड प्रॉब्लम को डिस्कस करना है तो मेरा नंबर आपको वीडियो पर शो हो रहा होगा, आप कॉल करके या व्हाट्सएप करके मुझे अपनी किसी भी हेयर प्रॉब्लम के बारे में डिस्कस कर सकते हैं। तो फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नए नुस्खे के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। Thank you so much.